तो दोस्तों नमस्कार, क्या हाल है? स्वागत है आपका Khabar HP में। तो आइए नजर डालते हैं हिमाचल की तमाम मुख्य बड़ी खबरों पर। अगर इससे पहले आप वीडियो को लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए और चैनल में नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अड़तीस साल बाद शांत महायज्ञ अनुष्ठान का आयोजन, गवास गांव पहुंचे देवताओं के साथ हजारों खुंद। जी हां, गवास गांव में देवता गुडारू महाराज के सानिध्य में अड़तीस सालों बाद ऐतिहासिक देव अनुष्ठान शांत महायज्ञ गवास समारोह शुरू हो गया है। तीन दिनों तक चलने वाले इस ऐतिहासिक महायज्ञ में एक दर्जन से अधिक देवी देवता बीस हजार से अधिक की संख्या में देवलू पहुंच गए हैं। इस दौरान प्रचलित देव परंपरा के मुताबिक इस ऐतिहासिक देव अनुष्ठान के सफल आयोजन से क्षेत्र में सुख समृद्धि का कामना की जाएगी। राशन कार्ड धारकों को एक साथ मिलेगी तीन महीने की चीनी, विभाग ने पोस्ट मशीनों में डाला तीन माह का विकल्प। जे सस्ते राशन के डिपों की मशीनों में खाद्य आपूर्ति विभाग ने चीनी कोटे के तीन माह का विकल्प डाल दिया है। ऐसे में प्रदेश के लाखों राशन कार्ड धारक चीनी का तीन माह का कोटा इस बार एक साथ मिलेगा। वह सिविल सप्लाई के गोदामों से डिपों को दो व तीन माह का चीनी का कोटा मुहैया करवाया जा रहा है, ताकि अगर कोई उपभोक्ता दीपावली कोटे से भी वंचित रह गया है तो उसे भी चीनी का कोटा एक साथ मिल सके। बता दें कि सिविल सप्लाई के गोदामों गोदामों से प्रदेश के उन डिपुओं को जनवरी माह में चीनी का तीन माह का कोटा एक साथ मुहैया करवाया जा रहा है, जो दिवाली कोटे से भी वंचित रह गए थे। हालांकि डिपुओं की पोस्ट मशीनों में चीनी का दो माह का कोटा ही शो कर रहा था। ऐसे में राशन कार्ड धारकों को चीनी के एक माह के कोटे से वंचित रहना पड़ रहा था। पेंशन को गिनी जाएगी कॉन्ट्रैक्ट सर्विस, हिमाचल हाईकोर्ट के फैसले पर सुप्रीम कोर्ट ने लगाई मोहर। जी हिमाचल में कॉन्ट्रैक्ट सर्विस को पेंशन के लिए गिना जाएगा। हिमाचल हाईकोर्ट के इस फैसले पर अब सुप्रीम कोर्ट ने भी अपनी मोहर लगा दी है। बता दें कि स्वास्थ्य विभाग के रिटायर्ड डॉक्टर ने यह मामला हाईकोर्ट में किया था। इसके खिलाफ राज्य सरकार सुप्रीम कोर्ट गई थी। वह सुप्रीम कोर्ट में यह स्पेशल लीव पिटीशन खारिज हो गई है। वह सुप्रीम कोर्ट में न्यायाधीश हरिकेश राय और न्यायाधीश प्रशांत कुमार मिश्रा की खंडपीठ ने यह फैसला सुनाया है। मैं स्वास्थ्य विभाग से इकतीस दिसंबर 2020 को रिटायर हुए डॉक्टर उमेश उमेश कुमार ने उनके अनुबंध सेवा को पेंशन के लिए नौ गिने जाने के खिलाफ हाईकोर्ट में केस किया था। इस दिन से अयोध्या नहीं जा सकेंगे लोग, प्रशासन ने लगाई रोक, बस ट्रेन की बुकिंग हो रही कैंसिल। जी अयोध्या के राम मंदिर में भगवान की मूर्ति की प्राण प्रतिष्ठा आगामी 22 जनवरी को होने जा रही है और इसके लिए तैयारियां जोर शोर से चल रही है। इस समारोह के लिए साधु संतों सहित वीवीआईपी और वीआईपी मेहमानों को आमंत्रण भेजा जा रहा है। वहीं आम लोगों को अयोध्या जाने के लिए रोक लगा दी गई है। बता दें कि प्राण प्रतिष्ठा के दो दिन पूर्व से ही आम लोगों को अयोध्या जाने के लिए रोक लगा दी गई है। वह जिले के आम लोगों को अयोध्या आने पर होने वाली समस्या से बचने के लिए यहाँ न आने की सलाह दी गई है और यहाँ आने से लोगों को आने से रोकने की जिम्मेदारी पंचायत सचिवों एवं ग्राम प्रधानों को दी गई है। वह बस व ट्रेन की बुकिंग भी कैंसिल करने का निर्देश दिया गया है। पुलिस भर्ती में पहली बार ड्रॉप टेस्ट, भर्ती नियमों का ड्राफ्ट जारी, पंद्रह दिन में मांगी आपत्तियां।
जो Himachal Pradesh पुलिस भर्ती को लेकर नया बदलाव किया गया है। इसके लिए पुलिस भर्ती के 9 अगस्त 2021 के नियमों को तब्दील कर नए नियम लागू किए जा रहे हैं। मैं नए नियमों के भर्ती होने वाले पुलिस जवानों को सामान्य प्रशिक्षण के साथ चार माह का कमांडो प्रशिक्षण सफलतापूर्वक पास करना अनिवार्य किया गया है। मैं गृह विभाग की ओर से पुलिस भर्ती का ड्राफ्ट जारी कर दिया गया है। मैं पुलिस भर्ती के नियमों के किए गए बदलावों के लिए पंद्रह दिन में आपत्तियां दर्ज करवाने के लिए कहा गया है। उसके बाद ही पुलिस भर्ती का ड्राफ्ट ड्राफ्ट फाइनल किया जाएगा। मैं पुलिस भर्ती ड्राफ्ट फाइनल होने के बाद पुलिस भर्ती की प्रक्रिया शुरू की जाएगी। मैं पुलिस विभाग में कांस्टेबल भर्ती की परीक्षा पुलिस विभाग नहीं करेगा। वह प्रदेश सरकार लोक सेवा आयोग या किसी अन्य एजेंसी के माध्यम से कांस्टेबल भर्ती की परीक्षा की प्रक्रिया को पूरा करवाएगी। वह प्रदेश सरकार ने हिमाचल पुलिस में कांस्टेबल के बारह सौ छब्बीस पद भरने का फैसला किया है। वह पुलिस भर्ती के नियमों संशोधन करके महिलाओं का तीस फीसदी कोटा किया गया है। हिमाचल पुलिस में बारह सौ छब्बीस कांस्टेबल भर्ती किए जाने हैं। इनमें आठ सौ सतहत्तर मेल, दो सौ बिरानवे फीमेल कांस्टेबल और संतावन ड्राइवर शामिल हैं। वह पुलिस भर्ती में महिलाओं का आरक्षण कोटा पच्चीस से बढ़ाकर तीस प्रतिशत किया गया है। वह पुलिस भर्ती के नए नियमों में सौ मीटर की दौड़ को शारीरिक परीक्षा में शामिल करने के अलावा पुरुषों की पंद्रह सौ मीटर की दौड़ को पूरा करने की टाइमिंग को एक मिनट और महिलाओं के लिए आठ सौ मीटर की दौड़ को आधा मिनट कम किया गया है। इसके अलावा पुलिस भर्ती में शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए डॉप टेस्ट को आवश्यक किया गया है। पीजी कर रहे सभी मेडिकल छात्रों को बराबर स्टाइपेंड, बीस पेड लीव, एक वीकली छुट्टी भी रहेगी। जिस सभी पीजी मेडिकल छात्रों को अब बराबर स्टाइपेंड मिलेगा। वे प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों में स्नातकोत्तर छात्रों को सरकारी मेडिकल कॉलेजों के मेडिकल पीजी छात्रों के जितना स्टाइपेंड मिलेगा, वह जो कि पचास से सत्तर हजार रुपये तक होता है। वे प्राइवेट मेडिकल कॉलेजों के पीजी छात्र लंबे समय से सरकारी मेडिकल कॉलेजों की तुलना में काफ़ी कम स्टाइपेंड मिलने की शिकायत करते रहे। वे एनएमसी ने पोस्ट ग्रेजुएट मेडिकल एजुकेशन अच्छा रेगुलेशन दो हज़ार तेईस में ये सुधार किए हैं। मैं एनएमसी के अच्छा एमएनसी के गैजेट के मुताबिक सभी पोस्ट ग्रेजुएशन कोर्स के मेडिकल छात्रों को एक वीकली ऑफ यानी कि साप्ताहिक अवकाश मिलेगा। इससे पहले लिखित में छुट्टी का प्रावधान नहीं था। उन्हें प्रतिवर्ष न्यूनतम बीस दिन की अच्छा बीस दिन की सीएल यानी कि कैजुअल लीव और प्रति वर्ष पाँच दिन की शैक्षणिक छुट्टी की अनुमति होगी। मैं एनएमसी के इस नोटिफिकेशन के मुताबिक नेशनल एग्जिट टेस्ट यानी कि नेक्स्ट को अगले आदेश तक स्थगित कर दिया है। गतिरोध खत्म, अब सरकार की सलाह पर होगी कुलपतियों की नियुक्ति। Himachal Pradesh के कृषि और बागवानी विश्वविद्यालयों की कुलपतियों की नियुक्ति के संशोधन विधेयक पर राजभवन और राज्य सरकार के बीच गतिरोध खत्म हो गया है। अब इन दोनों विश्वविद्यालयों के कुलपतियों की नियुक्ति राज्य सरकार की सलाह पर होगी। वहीं मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू से राज्यपाल शिव प्रताप शुक्ल की कुछ दिन पहले इस विधेयक पर मंत्रणा हुई थी। इसके बाद कुछ शर्तों के साथ राज्यपाल ने इस पर सहमति जताई। अब राजभवन विश्वविद्यालय अनुदान आयोग और भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के प्रतिनिधियों के अलावा नियुक्ति नियुक्ति की संस्तुति करने वाली कमेटी में एक प्रतिनिधि राज्य सरकार का भी होगा।
नौनी से नमहोल तक फोरलेन की जद में आएंगे दो सौ बावन मकान, होगा अधिग्रहण। जो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण फरवरी के अंत तक नौनी भराड़ी घाट फोरलेन के टेंडर की अवार्ड प्रक्रिया को पूरा कर लेगा। मैं करीब सत्रह करीब साढ़े सत्रह किलोमीटर लंबे इस फोरलेन के टेंडर पिछले साल नवंबर में आमंत्रित किए गए थे। इस पर करीब सात सौ पैंतीस करोड़ रुपए खर्च का अनुमान है। इस इस फोरलेन की जद में नौनी से नमहोल तक दो सौ बावन मकान आएंगे। मैं पैकेज अच्छा पैकेज नंबर तीन Hamirpur भगेड़ फोरलेन की भूमि अधिग्रहण से संबंधित प्रक्रिया चल रही है। इस फोरलेन की अलाइनमेंट डीपीआर को अपडेट करने पर काम किया जा रहा है। बीबीएन के उद्योगों पर रिक्त पदों की पोर्टल पर मिलेगी जानकारी, संघ ने तैयार की वेबसाइट। जो Himachal Pradesh के बीबीएन उद्योग संघ ने नई पहल की है। इसके तहत अब जहां उद्योगपतियों को उनकी जरूरत का सामान मिलने में आसानी होगी, वहीं बेरोजगार युवाओं को भी रोजगार भी आसानी से मिलेगा। बद्दी बरोटी वाला नालागढ़ उद्योग संघ ने W W dot B B netrade dot com portal तैयार किया है। इसमें B B N I A के सभी पदाधिकारी और सदस्य पंजीकृत हैं। इसमें बद्दी के स्थानीय दुकानदार, ट्रेडर और युवा भी जुड़ सकते हैं। इससे जुड़ने से यह फायदा होगा कि अगर किसी उद्योग में किसी भी मशीनरी या अन्य सामान की जरूरत पड़ती है तो वह इस पोर्टल पर डाल देगा। यहाँ पर जिस भी डीलर या वर्कशॉप में यह सामान होगा उसके प्रबंधक संबंधित कंपनी से संपर्क कर सकता है। नशा कारोबारियों को तीन माह तक रखा जाएगा नजरबंद, सुधार नहीं होने पर जब्त होंगी संपत्तियां। जे नूरपुर जिला पुलिस के प्रस्ताव पर मुहर लगाते हुए प्रदेश सरकार के सचिव एवं हिरासत प्राधिकरण ने नशा कारोबारियों को तीन माह तक नजरबंद रखने के लिए आदेश पारित किए हैं। मैं जरूरत पड़ने पर इसे एक साल तक बढ़ाया जा सकता है। इस कानून के तहत अगर इसके बाद भी आरोपी में सुधार नहीं पाया जाता है तो उसकी ओर से अवैध रूप से अर्जित की गई संपत्तियों को जब्त किया जा सकता है। मैं आरोपी अभी जेल में है। वह करीब चार बार पहले पहले भी एनडीपीएस एक्ट के मामले में नामजद रहा है। मैं ग्यारह अक्टूबर दो हज़ार तेईस को पुलिस ने नारकोटिक्स ड्रग्स और साइकोट्रोपिक पदार्थ अधिनियम यानी कि P I E T N D N D and P S अधिनियम उन्नीस सौ अंठानवे में अवैध तस्करों की रोकथाम के तहत एक स्थानीय आदेश पारित किया है। मैं प्रस्तावों को आगे बढ़ाने के लिए प्रक्रिया और प्रक्रिया का विवरण प्रदान करता है। इसमें कैद निरोधक निष्पादन, निरोधक आदेश का निष्पादन, अवैध रूप से अर्जित संपत्तियों को जब्त करना आदि शामिल है। हिमाचल के ग्यारह हजार आठ सौ चौहत्तर विद्यार्थियों की छात्रवृत्ति पर उच्च शिक्षा निदेशालय ने लगाई रोक, जाने वजह। जे बैंक खाते से आधार नंबर नहीं जोड़ने पर Himachal Pradesh के ग्यारह हजार आठ सौ चौहत्तर विद्यार्थियों की छात्रवृत्ति पर रोक लगा दी गई है। उच्च शिक्षा निदेशालय ने अनुसूचित जाति के विद्यार्थियों को दी जाने वाली पोस्ट और प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना के तहत इन विद्यार्थियों को वर्ष दो हज़ार बाईस तेईस की किस्त जारी नहीं की है। वह प्री मैट्रिक छात्रवृत्ति योजना में बहत्तर सौ उनहत्तर और पोस्ट मैट्रिक में छियालीस सौ पाँच विद्यार्थी शामिल हैं। वह शैक्षणिक सत्र दो हज़ार तेईस चौबीस का बजट लेने को सभी नियम पूरे करने के विश्वविद्यालयों, कॉलेजों और स्कूलों को निर्देश दिए गए हैं।
लोकसभा चुनाव की तैयारी तेज, 8 जनवरी से गांव-गांव जाएगी सुक्खू सरकार। Himachal Pradesh में लोकसभा चुनाव की तैयारियों को तेज करने के लिए सुक्खू सरकार सोमवार से गांव में जाएगी। मैं 8 जनवरी से 12 फरवरी तक सरकार जनता के द्वार कार्यक्रम चलाएगी। इस बाबत सभी कैबिनेट मंत्रियों, मुख्य संसदीय सचिवों और कांग्रेस विधायकों को निर्देश जारी कर दिए गए हैं। मैं इस दौरान गांवों में गांवों के क्लस्टर बनाकर सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों के साथ संवाद किया जाएगा। लोगों की समस्याओं को मौके पर निपटाने के प्रयास किए जाएंगे। इस योजना को शुरू करने के लिए मुख्यमंत्री सुखविंदर सुक्खू 8 और 9 जनवरी को जिला हमीरपुर में रहेंगे। मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में 9 वर्ष के पहले ही दिन हुई मंत्रिमंडल की बैठक में 8 जनवरी से पूरे राज्य में सरकार गांव के द्वार योजना शुरू करने को स्वीकृति दी है। इसके तहत 12 फरवरी तक गांवों के दौरे पर किए जाएंगे। आईआईपी के सुझाए 20 किलो के यूनिवर्सल कार्टन में होगी सेब पैकिंग, अधिसूचना जल्द। Himachal Pradesh में सेब पैकिंग के लिए इस वर्ष से यूनिवर्सल कार्टन इस्तेमाल होगा। मैं शनिवार को कृषि उपज विपणन मानक ब्यूरो के तहत कृषि सचिव की अध्यक्षता में गठित कमेटी की बैठक में बागवान और आड़ती संगठनों ने यूनिवर्सल कार्टन लागू करने पर सहमति जताई है। भारतीय पैकेजिंग संस्थान मुंबई की ओर से सुझाए मानकों पर यूनिवर्सल कार्टन तैयार होगा, जिसमें 20 किलो सेब पैक होगा। Himachal Pradesh पुलिस कांस्टेबल भर्ती में नया बदलाव, अब हर जवान को दी जाएगी कमांडो ट्रेनिंग, डॉप टेस्ट हुआ आवश्यक। Himachal Pradesh के पुलिस कांस्टेबल को अब कमांडो ट्रेनिंग दी जाएगी। इससे पूर्व सामान्य प्रशिक्षण में बेहतर करने वालों को भी कमांडो प्रशिक्षण दिया जाता था। मैं हिमाचल प्रदेश लोक सेवा आयोग के माध्यम से भर्तियां करवाने को लेकर गृह विभाग ने नए मानक तय कर दिए हैं। मैं कांस्टेबल भर्ती के लिए हिमाचली और प्रदेश के स्कूलों से 10वीं व 12वीं पास करने वाली पात्र होंगी। अब नहीं बटेंगी फर्जी डिग्रियां, न ही दाखिले में गोलमाल कर सकेंगे निजी विश्वविद्यालय, वेबसाइट पर अपलोड करना होगा डाटा। जय शिमला में अब निजी विश्वविद्यालयों में फर्जी डिग्रियां नहीं बांटी जाएंगी। मैं दाखिलों का प्रोसेस पूरा होते ही हिमाचल प्रदेश निजी शिक्षण संस्थान की वेबसाइट पर अपलोड हो जाएगा। विश्वविद्यालयों को भी अपनी वेबसाइट पर भी दाखिलों का पूरा रिकॉर्ड मेंटेन करना होगा। हिमाचल प्रदेश विश्वविद्यालय की तर्ज पर निजी विश्वविद्यालय में भी छात्रों को रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा। IT निवेश लाने के लिए अमेरिका जाएंगे सीएम सुक्खू, 11 जनवरी से शुरू होगा दौरा, ये अधिकारी जाएंगे साथ। जे Himachal Pradesh के मुख्यमंत्री IT निवेश लाने के लिए अमेरिका के दौरे पर जा रहे हैं। वे प्रदेश सरकार के अधिकारियों की टीम सचिव IT अभिषेक जैन के नेतृत्व में कल से अमेरिका जा रही है। मैं टीम के साथ मुख्यमंत्री के IT प्रधान सलाहकार गोकुल बुटेल और कांग्रेस विधायक भवानी सिंह पठानिया के साथ जाने की चर्चा है। प्रीनी की निशा बनी विंटर क्वीन 2024, लक्ष्मी ठाकुर को मिला वॉइस ऑफ कार्निवाल का खिताब। राष्ट्रीय स्तरीय विंटर कार्निवाल में आयोजित विंटर क्वीन प्रतियोगिता का खिताब मनाली के प्रीनी प्रीनी गांव की निशा ने जीता है। मैं देर रात घोषित परिणाम में शिमला की कोहिनूर फर्स्ट जबकि मनाली की भाविया पंडित सेकंड रनर रनरअप रही। वह वॉइस ऑफ कार्निवाल के खिताब समसी की लक्ष्मी ठाकुर के नाम रहा। उन्होंने अपनी सुरीली आवाज़ का जादू बिखेर कर यह पुरस्कार जीता। उन्हें वॉइस ऑफ कार्निवाल के टाइटल के साथ पचास हजार नगद पुरस्कार मिला। वह प्रतियोगिता में समसी के कुणाल कुणाल सूद फर्स्ट जबकि जनाहल के हरीश ठाकुर सेकंड रनरअप बने। वे विजेताओं को विधायक भुवनेश्वर गौड़ ने इनाम बांटे। सोलन में 213 पदों के लिए बेरोजगारों के इंटरव्यू लेगी बद्दी की कंपनी।
जे साइंस ग्रेजुएट्स और पोस्ट ग्रेजुएट्स के साथ दसवीं बारहवीं पास बेरोजगार के लिए जिला रोजगार कार्यालय सोलन में मंगलवार 9 जनवरी को सुबह साढ़े दस बजे से इंटरव्यू होंगे। वह बद्दी की एक कंपनी कुल दो सौ तेरह पदों के लिए इंटरव्यू लेगी, जिनमें अप्रेंटिस ट्रेनी के कुल पंचानवे पद भी शामिल हैं। मैं इन पदों की सैलरी ग्यारह हज़ार दो सौ पचास से लेकर पैंतालीस हज़ार रुपये के बीच होगी। मैं अप्रेंटिस ट्रेनी के पंचानवे पदों के लिए अभ्यर्थियों को ग्यारह हज़ार दो सौ पचास रुपये वेतन मिलेगा। इसके लिए शैक्षणिक योग्यता बारहवीं पास, IT पास होना चाहिए।
धर्मानी ने।
घुमारवीं में हिमाचल के पहले मजदूर सदन का किया भूमि पूजन। Himachal Pradesh के कैबिनेट मंत्री राजेश धर्मानी ने रविवार को घुमारवीं की ग्राम पंचायत क्यारे में करीब डेढ़ करोड़ रुपए की लागत से बनने वाले मजदूर सदन का भूमि पूजन किया। वे all India Himachal building construction and MNREGA Mazdoor union और all Himachali PW PWD IPH और कंट्रेक्चुअल वर्कर यूनियन के सहयोग से बनने वाले इस भवन का लगभग इंटक के एक लाख पचास हजार मजदूरों को मिलेगा। इस मौके पर अपने संबोधन में धर्मानी ने कहा कि किसानों और बागवानों को भी भवन में ठहरने की सुविधा मिलेगी और यह इंटक की बड़ी पहल है। अनुराग ठाकुर के सांसद मोबाइल वैन ने आठ लाख पाँच हजार लोगों को बचाए पचास करोड़। जी केंद्रीय सूचना प्रसारण और खेल एवं युवा मामलों के मंत्री अनुराग ठाकुर की चलाई सांसद मोबाइल वैन सेवा ने बीते पाँच साल में आठ लाख पाँच हजार लोगों के करीब पचास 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 करोड़ रुपये बचाए हैं। ये वैसे पैसे हैं जो जो अगर मोबाइल वैन नहीं होती तो लोगों की लोगों की जेब से खर्च होते। मैं हमीरपुर से सांसद अनुराग ठाकुर ने हिमाचल के दूर दराज के ग्रामीण क्षेत्रों के लिए सांसद मोबाइल स्वास्थ्य सेवा चौदह अप्रैल 2018 को संविधान निर्माता भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जयंती पर शुरू की थी। अब तक इस मोबाइल वैन सेवा ने साढ़े आठ लाख से अधिक लोगों के स्वास्थ्य की जांच करने के साथ उन्हें दवाइयां भी निःशुल्क बांटी है। लारजी पावर हाउस में प्रवेश के लिए बनेगी टनल, मुख्य द्वार होगा बंद। जी थलोट स्थित लारजी पावर हाउस में प्रवेश के लिए एक टनल बनाई जाएगी और यह टनल पावर हाउस के मौजूदा प्रवेश द्वार से काफ़ी ज़्यादा ऊंचाई से बनने का निर्णय लिया गया है। मैं ताकि भविष्य में यदि कभी भी ब्यास नदी का जल स्तर बढ़े और पानी अपना विकराल रूप दिखाकर तांडव करे तो भी पावर हाउस को किसी प्रकार का कोई नुकसान न पहुंच सके। इस दिशा में बिजली बोर्ड के जनरेशन विंग ने कार्य करना शुरू कर दिया है। मैं बता दें कि बीते साल 9 और 10 जुलाई की भारी बारिश से ब्यास नदी का पानी लारजी पावर हाउस में घुस गया था। इस कारण 126 मेगावाट की यह जल विद्युत परियोजना पूरी पूरी तरह से क्षतिग्रस्त हो गई थी और अभी तक दोबारा बहाल नहीं हो पाई है। लेक्चरर स्कूल न्यू की परीक्षा में गलत उत्तर दिया तो होगी नेगेटिव मार्किंग। जी हिमाचल के सरकारी स्कूलों में भर्ती होने वाले पाँच सौ पचासी लेक्चरर अब दो लिखित परीक्षाओं के आधार पर चुने जाएंगे। वहीं आयोग ने फैसला लिया है कि सवाल छोड़ने और गलत उत्तर देने पर नेगेटिव मार्किंग होगी। इसके अलावा अगर उम्मीदवार O M R answer sheet पर प्रश्न का उत्तर एक से अधिक देता है और दोनों उत्तरों में से एक सही भी एक सही भी होने पर नेगेटिव मार्किंग होगी। वहीं आयोग के सचिव देवेंद्र कुमार रतन के अनुसार वस्तुनिष्ठ प्रकार के बहुविकल्पीय प्रश्नों के जवाब ओ एम आर सीट पर देने होंगे। अगर उम्मीदवार को किसी भी सवाल का जवाब नहीं आता होगा तो ऐसे में पांचवें विकल्प ई पर रंग करना होगा। अगर उम्मीदवार बिना किसी विकल्प पर रंग किए सवाल को छोड़ देंगे तो तो जीरो दशमलव दो पाँच अंक कटेंगे। मैं ई विकल्प पर रंग करने से नेगेटिव मार्क नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। हर गलत जवाब पर जीरो दशमलव दो पाँच अंक कटेंगे। सुंदरनगर में छह साल की मासूम के साथ दुराचार, पैंतालीस वर्षीय आरोपी गिरफ्तार। जे नगर परिषद क्षेत्र सुंदरनगर में यूकेजी में पढ़ने वाली छह साल की प्रवासी बच्ची के साथ 45 वर्षीय आरोपी द्वारा दुराचार करने का मामला सामने आया है। पीड़ित बच्ची के अनुसार आरोपी द्वारा इससे पहले भी एक बार उसके साथ गलत हरकत की गई थी। वहीं पुलिस ने पीड़ित बच्ची की मां की शिकायत पर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है और आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया है। इधर मामले की गंभीरता को देखते हुए एसपी मंडी ने भी सुंदरनगर पहुंचकर पीड़ित बच्ची के परिवार के साथ मुलाकात कर उनसे सारे घटनाक्रम की जानकारी ली है। मैं जानकारी के अनुसार थाना में दर्ज प्राथमिकी में पीड़ित बच्ची की मां ने कहा कि उसकी छह साल की बच्ची ने पाँच जनवरी को स्कूल से आने के बाद बताया कि उसके प्राइवेट पार्ट में दर्द हो रही है। मैं आरोपी ने उसका शारीरिक उत्पीड़न कर उसके साथ गलत हरकत की है और इससे पहले भी उसने उसके साथ ऐसा किया था। मैं पुलिस ने एफआईआर दर्ज कर आरोपी को हिरासत में ले लिया है। मैं एसपी मंडी सौम्या शाम शिवन ने मामले की पुष्टि करते हुए बताया कि आरोपी को गिरफ्तार कर उसके खिलाफ कार्रवाई शुरू कर दी है। गहरी खाई में गिरी ऑल्टो कार, दो महिलाओं की मौत, तीन घायल। जे सिरमौर जिले के सिलाई में शनिवार को हुए सड़क हादसे में दो महिलाओं की दर्दनाक मौत हो गई, जबकि तीन लोगों को गंभीर हालत में सिलाई अस्पताल पहुंचाया गया है, जहां प्राथमिक उपचार के बाद उन्हें पांवटा साहिब रेफर कर दिया। मृतकों की पहचान जग्गो देवी पत्नी जगत सिंह गांव भटनोल और छुम्मा देवी पत्नी मेहर सिंह गांव भटनोल के तौर पर हुई है। जानकारी के अनुसार बता दें कि हादसा शाम छह बजे के आसपास तब हुआ जब सिलाई पंदियाट सड़क पर Alto car H P eight five नौ बजे सिलाई के समीप लगते अछोटी में 200 मीटर गहरी खाई में जा गिरी। वह कार में चार महिलाओं सहित पांच लोग सवार थे। हादसे की सूचना मिलते ही स्थानीय ग्रामीणों ने राहत और बचाव कार्य शुरू किया। साथ ही हादसे की सूचना स्थानीय पुलिस को भी दी। हादसे में दो महिलाओं की मौत हो चुकी थी। वह घायलों को खाई खाई से निकालकर अस्पताल पहुंचाया गया। वह घायलों में कपिल पुत्र जगत सिंह गांव भटनोल, इंदिरा देवी पत्नी राजेंद्र सिंह निवासी टिम्बी और शांति देवी निवासी घासन शामिल है। मैं हादसे की पुष्टि डीएसपी पांवटा साहिब मानवेंद्र सिंह ठाकुर ने की है। पीएम मोदी पर अभद्र टिप्पणी करने वाले मंत्रियों को मालदीव सरकार ने किया निलंबित। जे मालदीव सरकार ने भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की लक्षद्वीप यात्रा के बाद उन पर आपत्तिजनक टिप्पणी करने के लिए अपने तीन मंत्रियों मरियम मरियम सिउना, मालसा और हसन जिहान को निलंबित कर दिया है। इस घटनाक्रम की जानकारी मालदीव की स्थानीय मीडिया अटोल टाइम्स से मिली। मैं स्थानीय मीडिया ने मीडिया मालदीव सरकार के प्रवक्ता इब्राहिम खलील के हवाले से कहा कि टिप्पणियों के लिए जिम्मेदार सभी सरकारी अधिकारियों को उनके पद से तुरंत निलंबित कर दिया गया है। सरकारी विभागों में पेट्रोल डीजल वाली गाड़ियों को रिप्लेस करेगी ई टैक्सी।
जे सुखविंदर सिंह सुक्खू के नेतृत्व वाली कांग्रेस सरकार के महत्वाकांक्षी कार्यक्रम राजीव गांधी स्टार्टअप योजना को युवाओं का अच्छा रिस्पांस मिला है। इस योजना के तहत आवेदन की अंतिम तिथि तक एक हज़ार से अधिक युवाओं ने आवेदन किया है। वह सरकार ई टैक्सी के इच्छुक युवाओं को पचास फीसदी अनुदान प्रदान कर रही है। वह सरकारी विभागों में ई व्हीकल को बढ़ावा दिया जा रहा है। ई टैक्सी के लिए आवेदन करने वाले युवाओं को सरकारी विभागों के साथ अटैच किया जाएगा। इससे उन्हें नियमित आय होगी, वह सरकार को भी लाभ होगा। वह पेट्रोल और डीजल के खर्च के साथ रखरखाव का खर्च भी कम होगा। वह साथ ही युवाओं को रोजगार भी मिलेगा। पैरालिसिस को मात आत्मनिर्भरता की मिसाल बनी सुंदरनगर की हरदीप कौर। ये परिश्रम की व सकारात्मक सोच से हर मुश्किल पार की जा सकती है। ये बात मंडी के सुंदरनगर के छातर गांव की 45 वर्षीय हरदीप कौर ने सिद्ध कर दिखाई है। दरअसल केवल 20 वर्ष की उम्र में हरदीप को अच्छा हरदीप कौर को पैरालिसिस की शिकार हो गई थी। इसी दौरान पति भी मधुमेह से पीड़ित हो गए थे। वह छोटी उम्र में शादी होने पर पढ़ाई पूरी न कर पाने व पैरालिसिस होने पर हरदीप कौर पर दुखों का ऐसा पहाड़ टूटा कि उसकी आंखें के आंखें हर तरफ अंधेरा छा गया। मैं खुद बीमार, पति बीमार और ऊपर से दो बच्चों की जिम्मेदारी व आमदनी का कोई सहारा नहीं। इस इस बेबसी व लाचारी की हालत में कोई और होता तो शायद टूट कर बिखर जाता, लेकिन ऐसी विपरीत ऐसी विपरीत परिस्थितियों में खुद को संभाल कर हरदीप कौर ने न केवल परिवार को बिखरने से बचाया बल्कि बच्चों को उच्च शिक्षा दिलाई। मधुमेह से पीड़ित पति का सहारा बनकर देखभाल की व अपने परिवार के लिए घर भी बनाया। वह पैरालिसिस से ग्रस्त हरदीप कौर आत्मनिर्भरता की एक मिसाल बनकर उभरी है, जो आज किसी परिचय की मोहताज नहीं है। हवाई अड्डा विस्तारीकरण में राजस्व अधिकारी करेंगे राजस्व रिकॉर्ड की समीक्षा। जे एडीएम रोहत राठौर ने बताया कि गगल हवाई अड्डा के विस्तारीकरण में भड़ोत, जुगेहड़ व क्योडिया, बल्ला, सहोड़ा, भेड़ी व डुगियारी खास महा, खास महालों के प्रभावित परिवारों को विवरण सूचियां पुनर्वास एवं पुनर्व्यवस्थापन योजना के तहत तैयार की गई है। इस संबंध में महालों के लिए विभिन्न समीक्षा स्थलों पर आठ व नौ जनवरी को उक्त रिकॉर्ड राजस्व अधिकारियों की उपस्थिति में समीक्षा हेतु रखा गया है, जिसमें प्रत्येक प्रभावित परिवार का विवरण अंकित किया गया है। डिग्री डिप्लोमा के साथ विद्यार्थी कर सकेंगे शॉर्ट टर्म कोर्स, यूजीसी ने जारी की नई गाइडलाइन। जे यूनिवर्सिटी ग्रांट कमीशन ने इंडस्ट्री की जरूरतों के हिसाब से उच्च शिक्षण संस्थान में शॉर्ट टर्म सर्टिफिकेट कोर्स शुरू करने को लेकर एक गाइडलाइन जारी की है। यह सर्टिफिकेट कोर्स बारह बारह क्रेडिट से तीस क्रेडिट तक के होंगे। मैं नई गाइडलाइन के अनुसार ये शॉर्ट टर्म कोर्स यूनिवर्सिटी और कॉलेज में पढ़ने वाले हर एक स्ट्रीम के स्टूडेंट कर सकेंगे। मैं नए सत्र में छात्रों की छात्रों की ये सुविधा मिल सकती है। ये कोर्स तीन से छः महीने के होंगे। कोटला बांगी में ढांक से गिरकर नेपाली मजदूर की मौत। जो उप तहसील पचौदा की ग्राम पंचायत कोटला बांगी में एक नेपाली मूल के व्यक्ति की डांक ढांक से गिरकर मौत हो गई।
वह जानकारी के अनुसार ग्राम पंचायत कोटला बांगी के समीप गांव में ढांक से एक नेपाली मजदूर अमर सिंह पुत्र वीर सिंह ढांक से गिर गया, वह जिसकी मौके पर ही मौत हो गई। उसे रविवार को स्थानीय लोगों ने देखा और इसकी सूचना पुलिस को दी। वह लोगों के सहयोग से उसे ढांक से निकाला गया। डीएसपी अरुण मोदी ने घटना की पुष्टि करते हुए बताया कि सबको पोस्टमार्टम के लिए स्थानीय अस्पताल लाया लाया गया है। वह मृतक का परिवार शिमला में रहता है, वह जिन्हें सूचना दे दी गई है। वह पुलिस मामले में आगामी कार्रवाई कर रही है। दोस्तों, खबरों का सिलसिला समाप्त होता है। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें।